हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहित और आप देख रहे हैं आपका अपना favourite hair transplant no bakwas only Gyan channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक सच्चाई बताने वाला हूं, सच्चाई से रूबरू वाकिफ कुछ भी समझ लो करवाने वाला हूं कि एक महीने में कितना रिजल्ट आता है hair transplant का। बहुत सारे लोगों को लगता है कि भाई hair transplant करवा लिया तो चार पाँच दिन में, दस दिन में, पंद्रह दिन में, दो महीने के अंदर हमारे रिजल्ट पूरे आ जाने चाहिए, नेचुरल बाल पहले की तरह आ जाने चाहिए। मैं उन लोगों को बोलना चाहता हूं कि भाई hair transplant बालों को ग्रो करने का नेचुरल तरीका है। अगर आप चाहते हैं आपके बाल एक दिन में या एक घंटे में आ जाए तो आप हेयर विग या हेयर पैच लगवाएं। hair transplant आपके लिए नहीं है अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं है। पूरी वीडियो के अंदर डिटेल में बताऊंगा कि पेशेंट कैसा था, क्या करवाया, कहां से ग्राफ्ट निकाले, कहां पर ग्राफ्ट लगाए, कितने दिन की सर्जरी हुई और क्या कैसे उन्होंने किस तरीके की दवाई ली और एक महीने बाद कैसे हो गए हैं। निराश मत होना इस वीडियो को देख करके और ज़्यादा एक्साइटेड भी मत होना इस वीडियो को देख करके। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि भाई कि इस बंदे का रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि आने वाले टाइम पर मैं इसी चैनल के ऊपर आप लोगों को दिखाता रहूंगा इस बंदे की hair transplant की जर्नी कि किस टाइम कैसे होते जा रहे हैं इनके बाल। तो बने रहिएगा इस वीडियो में, वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ जी, तो ये वो बंदे हैं जिन्हों का hair transplant होने वाला है। आप देख लें कि किस तरह की कंडीशन है इनों की गंजेपन की। अगर आप भी इतने ही गंजे हो रहे हैं या फिर आपके बाल इतने ही झड़ चुके हैं तो प्लीज़ इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा। या कोई आपका दोस्त इतना गंजा हो गया है तो उसे ज़रूर इस वीडियो को भेजें। ये क्राउन एरिया की फ़ोटोग्राफ है और इससे पहले फ्रंट एरिया की फ़ोटोग्राफ थी। ये है donor area और आपको देख करके समझ आ रहा होगा कि बाल कितने स्ट्रेट हैं इनों के और शाइनी हैं और सिल्की हैं। ये हेयर लाइन बना दी गई है, मार्किंग कर दी गई है। इस तरह से यहाँ पर इनों के ग्राफ्ट इम्प्लांट किए जाएंगे। तो मैं बोल रहा था कि बाल कितने सिल्की और शाइनी और स्ट्रेट है। ये बाल जिसके जैसे होते हैं वैसे ही बाल ग्रो होते हैं। कई लोगों का क्वेश्चन होता है कि मेरे बाल करली हैं लेकिन hair transplant के बाद स्ट्रेट आ जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं होता। स्ट्रेट बाल होते हैं आपके तो स्ट्रेट बाल ग्रो होते हैं, करली बाल होते हैं तो करली ग्रो होते हैं, क्योंकि वो बाल आपके सर के अंदर से ही या शरीर के दूसरे हिस्सों से लिए जाते हैं जो आपके सर के अंदर इम्प्लांट किए जाते हैं। अब यहाँ पर स्लिट बना दी गई है, इंक लगा दी गई है ताकि जो स्लिट बनाई है वो छेद विजिबल अच्छे से क्लियर हो जाए जब ग्राफ्ट को इम्प्लांट किया जाए। आप लोग देखेंगे हेयर लाइन पैटर्न जो है वो जिगजैग रखा गया है, वो इसलिए ताकि जब हेयर ग्रो हो तो नेचुरल लुक आए। शुरू में मुझे लगता था कि जिगजैग थोड़ा बेकार लगेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। अब जो स्लिट बनाई गई थी उसके लिए donor area ये वाला रखा गया है, यहाँ पर से ग्राफ्ट निकाल कर रख लिए गए हैं।
अब इन ग्राफ्ट को आगे इम्प्लांट किया जाएगा फ्रंट एरिया के अंदर। अब आप देख लें कि भाई कितनी ज़्यादा हाई डेंसिटी से ग्राफ्ट्स को इम्प्लांट कर दिया गया है। जो जिगजैग था, हल्का बहुत जिगजैग दिया गया है। ज़्यादा जिगजैग देना भी खराब होता है क्योंकि बहुत अजीब सा दिखता है। जितना ज़्यादा नेचुरल जिगजैग देंगे उतने ज़्यादा नेचुरल बाल लगेंगे, ठीक है ना। डेंसिटी चेक करें यहाँ पर कितनी ज़्यादा हाई है फ्रंट एरिया के अंदर। ये पहले दिन का hair transplant है। पहले दिन में किस donor area से ग्राफ्ट निकाले गए, पहले ही दिन में किस जगह पर ग्राफ्ट इम्प्लांट किए गए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कितने ग्राफ्ट लग रहे हैं फर्स्ट डे के इम्प्लांटेशन के अंदर। अब चलते हैं सेकंड डे की ओर। सेकंड डे में देखें जो ग्राफ्ट लगाए थे वो कैसे सूखने के बाद थोड़े कैसे हो गए और पीछे की तरफ देखें स्लिट बना दी गई है। पीछे की तरफ कंपैरिजन में थोड़ी हल्की स्लिट बनाई गई है, थोड़े कम छेद किए गए हैं क्योंकि पीछे बाल ऑलरेडी थोड़े बहुत थे, ठीक है। अब जो ग्राफ्ट इम्प्लांट हुए हैं, अब आप देख लें कि पीछे भी ग्राफ्ट को इम्प्लांट कर दिया गया है और आगे के ग्राफ्ट एक दिन पहले इम्प्लांट किए गए थे, तो दो दिन के अंदर ये सर्जरी हुई है और सर के अंदर एक कट लगा हुआ है, ठीक है, दिख रहा है। कई लोगों का क्वेश्चन आता है कि भाई मेरा सर फटा हुआ है, बचपन में चोट लग गई थी, क्या मैं hair transplant करवा सकता हूँ या नहीं? तो इसका जवाब और एग्जाम्पल आप लोगों के सामने है, डेफिनेटली करवा सकते हैं। donor area आप देख लें, पहले दिन कौन सा यूज हुआ था और सेकंड डे कौन सा यूज हुआ है donor area, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद जब ट्रांसप्लांट हो गया तो बीटाडिन लगा दी जाती है सर के अंदर डॉक्टर के द्वारा और इसको पट्टी कर दी जाती है, ठीक है। अब डॉक्टर धीरे धीरे लगा रहे हैं। अभी यहाँ से बाल निकले थे लेकिन पेशेंट के फेस पर, एक्सप्रेशन पर कुछ समझ नहीं आ रहा कि पेन हो रहा है नहीं, क्योंकि ये प्रोसेस पेनलेस होता है। एक महीने के बाद पेशेंट आपको कुछ इस तरीके के नज़र आ रहे हैं, बालों के अंदर जैसे आपको बाल दिख रहे हैं। ग्राफ्ट बाल उगते नहीं हैं एक महीने के अंदर, जैसा मैंने शुरू में बताया था वही यहाँ पर सच भी हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन धीरे धीरे ग्रो होंगे, ग्रो ऐसे होंगे कि नेचुरल लगेंगे क्योंकि नेचुरल ही होते हैं। हेयर लाइन बहुत ज़्यादा नेचुरल यहाँ पर समझ में आ रही है। प्लानिंग जो करी थी, जिस तरह से लगाए थे, वो समझ आ रहा है कि हाँ भाई बाल फ्यूचर में उगने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और या फिर आपको जैसा लगता है कि पेशेंट के बाल आएंगे या नहीं, प्लीज़ बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे। और आगे इन्हीं पेशेंट के बारे में डिटेल में वीडियो देखने के लिए प्लीज़ चैनल के ऊपर बने रहें।
दोस्तों अगर जो आपका भी कुछ हाल ऐसा ही है कि आप भी गंजेपन की समस्या से जूझ रहे हैं तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें और उन लोगों तक भी शेयर जरूर करें जो गंजेपन की समस्या से जूझ रहे हैं। और दुनिया को बताएं कि hair transplant हो जाता है, बहुत अच्छे से हो जाता है, बाल आ जाते हैं। मैंने इसी से रिलेटेड चैनल के ऊपर कुछ 400 प्लस वीडियोस अपलोड की हुई हैं। दोस्तों दोबारा बोलता हूं, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपना प्यार बनाए रखना। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।